Welcome to my show Maverick Guru. दोस्तों आज की वीडियो में हम बात कर लेते हैं aiims की Seat Matrix के बारे में, जो अपडेटेड Seat Matrix आई हुई है, online registration stray vacancy round में कैसे होगा, क्या प्रोसीजर होगा, और साथ ही साथ एलिजिबल कैंडिडेट्स की जो लिस्ट दी हुई है उसमें कट ऑफ कितना जा रहा है, क्योंकि जो एलिजिबल कैंडिडेट्स की लिस्ट होती है दोस्तों वो डायरेक्टली आपकी उठा ली जाती है एमसीसी की वेबसाइट से, और जो एलिजिबल कैंडिडेट्स की लिस्ट होती है तो यहाँ पे कितना कट ऑफ गया है चलिए पूरा डिसाइड कर लेते हैं पूरा वीडियो के माध्यम से, जिससे कि आपको ये आइडिया मिल जाएगा कि आने वाले टाइम में आपके चांसेस कितने हैं स्ट्रे वैकेंसी राउंड में aiims के लिए। तो aiims ने स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए एलिजिबल कैंडिडेट्स की लिस्ट दे दी हुई है, तो इसमें जनरल, बीसी, एससी, एसटी सभी कैंडिडेट्स की टेन टाइम्स की लिस्ट है, और इसमें वो कैंडिडेट्स भी हैं दोस्तों जो कि आपके jipmer में एलिजिबल थे। तो ये ओवरऑल मेरिट दे दी जाती है दोस्तों, जो एलिजिबल कैंडिडेट्स की लिस्ट है उठा के वही दे दी जाती है टेन टाइम्स मेरिट की। तो चलिए देख लेते हैं कि कट ऑफ कितना गया है। तो जनरल कैटेगरी का जो कट ऑफ गया है वो 656 मार्क्स गया है, ईडब्ल्यूएस का जो कट ऑफ गया है वो 653 मार्क्स ही है। इसी तरह से अगर बीसी कैटेगरी की बात करें तो 650 मार्क्स गया है, और एससी कैटेगरी का जो कट ऑफ गया है वो 580 मार्क्स गया है, और एसटी कैटेगरी का 523। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये सारे कैंडिडेट्स तो बहुत अच्छा कॉलेज ले सकते हैं, तो ये यहाँ पे क्यों आएंगे aiims कल्याणी या न्यू aiims लेने के लिए। तो दोस्तों ये ओवरऑल मेरिट उन्होंने उठा के दे दी है, तो कट ऑफ तो बहुत हाई है। इसमें बहुत सारे कैंडिडेट्स उम्मीद लगाए हुए थे कि शायद 610 605 में उनको कॉल किया जाए, हालांकि अभी तो ये उम्मीद नहीं है। अब ये कैंडिडेट्स रजिस्टर करेंगे तो ये पता चलेगा इनमें से कितने कैंडिडेट्स हैं जो इंटरेस्टेड हैं काउंसलिंग में। चलिए डिटेल में देख लेते हैं काउंसलिंग का प्रोसेस क्या है। दोस्तों यहाँ पे आपकी seat matrix, updated seat matrix है, टोटल 119 सीट्स है, कुछ भी इसमें चेंजेस नहीं हुए हैं, सीटें उतनी की उतनी हैं। और यहाँ पे आपको दिया हुआ है कि कितने बजे रिपोर्ट करना है। जनरल कैटेगरी 98 टू 2618 8:30 AM, EWS candidates के लिए 8:30 AM, इसी तरह से ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए 8:30 AM, SC के लिए 11:30 और एसटी के लिए 11:30। सबसे पहले जनरल कैंडिडेट्स की होगी, फिर ईडब्ल्यूएस, फिर ओबीसी, एससी, एसटी। इसी तरह से सीट का नॉर्मलाइजेशन भी होगा दोस्तों, मी सीट कन्वर्जन भी होगा। ओरिजिनल सर्टिफिकेट के साथ आपको जाना है। इससे पहले आपको रजिस्टर भी करना है आज ही ऑनलाइन अपने इंटरेस्ट को दिखाने के लिए। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए जो पोर्टल दिया हुआ है इसमें link के थ्रू आप यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे पूरा डिटेल होगा, कैटेगरी वाइज आपका रोल नंबर, मदर्स नेम और एडमिट कार्ड, कैटेगरी, ये सारा आपको फिल करके कंफर्म करना है, सेव एंड प्रिंट करना है, ये सारा इन्फॉर्मेशन। तो ये सब आपको करना है दोस्तों।
वो कैंडिडेट जो neet 2021 की प्रिपरेशन करने जा रहे हैं, Unacademy ने डिफरेंट डिफरेंट बैचेस में क्लासेस स्टार्ट की हुई है, जिसमें कि जो एडुकेटर्स होंगे, टॉप एडुकेटर्स होंगे, उनको अपने फील्ड में बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, चाहे फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है।
तो ये टॉप एडुकेटर्स आपकी क्लासेस कैसे लेंगे, क्या टाइम शेड्यूल होगा, पूरा चलिए बात कर लेते हैं। और पूरा इन्फॉर्मेशन का जो डिस्क्रिप्शन है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में link के थ्रू मिल जाएगा। आप मेरा कोड Maverick Guru भी यूज़ कर सकते हैं एनरोल के लिए टेन परसेंट discount के लिए।
जो जनवरी सिक्स से स्टार्ट है संकल्प बैच हिंदी मीडियम के लिए। Doctor Gaurav Kejriwal doctor by profession sixteen plus years का केमिस्ट्री में एक्सपीरियंस है। Jitendra Pandey twenty two plus years का physics expert. Amit Kumar Singh zoology expert twelve plus years experience. Vivek Agnihotri botany expert nineteen plus years experience. इसके अलावा उम्मीद बैच है जो जनवरी अलेवन से स्टार्ट है। डॉक्टर आनंद neet एक्सपर्ट है बायोलॉजी। इसके अलावा दीपक वशिष्ठ है केमिस्ट्री एक्सपर्ट है, फिफ्टीन प्लस ईयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस है। विक्रांत वीरा किरार जो हैं उन्होंने बीटेक अपना मैकेनिकल फ्रॉम आईआईटी खड़गपुर से किया। अमन कुमार सिंह फिजिक्स एक्सपर्ट है, सेवन प्लस ईयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस है। महेंद्र सिंह जो कि गोल्ड मेडलिस्ट हैं, forty nine JEE advance and secured AIR three sixty in GATE. तो ये हमारे उम्मीद बैच के हैं। इसके अलावा पहल बैच जो जनवरी थर्टीन से स्टार्ट है, doctor S K Singh pursued M B B S from M A M C. इसके अलावा बायोलॉजी एक्सपर्ट हैं, साथ ही साथ पंकज तलवार हैं जो twenty four years plus years का टीचिंग एक्सपीरियंस फिजिकल केमिस्ट्री में है। आशीष दीवान है जो फिजिक्स एक्सपर्ट है, ट्वेंटी थ्री प्लस ईयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस है। प्रदीप चित्तौरा जो कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री एक्सपर्ट हैं और बहुत सारे इंस्टीट्यूट में ऑलरेडी काम कर चुके हैं कोटा में। सौरभ शर्मा है जो केमिस्ट्री एक्सपर्ट है, थर्टीन प्लस ईयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस है। तो ये हमारे पहल बैच के टॉप एडुकेटर्स हुए दोस्तों। How to get Unacademy subscription यहाँ पे फाइव स्टेप में आपको दिया हुआ है, आप कर सकते हैं। आप मेरा कोड Maverick Guru भी यूज़ कर सकते हैं टेन परसेंट discount के लिए। neet यूजी सब्सक्रिप्शन प्लान है प्लस और।